चार, बच्चे अपनी हिंदी व्याकरण की पुस्तक निकालिए, उसमें निकालिए पेज नंबर उनचालीस। पेज नंबर उनचालीस में हमने पुनरावृत्ति की थी कारक की तो हमने पढ़े थे उसमें कारक के आठ भेद होते हैं और उनके विभक्ति चिन्ह पढ़े थे। तो आज हम करेंगे इसके अभ्यास। तो इसमें आप निकालिए अभ्यास। तो इसमें हम करेंगे मौखिक प्रश्न, लिखित प्रश्न और सही विकल्प पर सही निशान लगाइए। अपने अपनी पाठ्य पुस्तक के साथ आपने कॉपी भी निकाली है। तो हम कॉपी में आज का काम शुरू करते हैं। तो आप कारक लिखिए, मौखिक प्रश्न लिखिए। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। क, संज्ञा या सर्वनाम का संबंध क्रिया से बताने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? उसका उत्तर होगा बच्चों, संज्ञा या सर्वनाम का संबंध क्रिया से बताने वाले शब्द कारक कहलाते हैं। ख, कर्ता कारक का विभक्ति चिन्ह बताइए। तो कर्ता कारक का विभक्ति चिन्ह होता है ने। क्या होता है? ने। इसी में हम आगे बढ़ते हैं लिखित प्रश्न। लिखित प्रश्न में क है, कारक किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर है, जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम का वाक्य के अन्य शब्दों के साथ संबंध प्रकट करते हैं उन्हें कारक कहते हैं। अब देखिए ख, कारक के कितने भेद हैं, किन्हीं चार के नाम लिखिए। कारक के हमको पता है आठ भेद होते हैं, तो इसके चार भेद हम लिखते हैं, कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक और संप्रदान कारक। इसी में हम आगे बढ़ते हैं। आप देखिए इसका द्वितीय है, सही विकल्प पर सही का निशान लगाइए। क, संज्ञा या सर्वनाम शब्दों का संबंध वाक्य या अन्य शब्दों से जोड़ने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? लिंग, वचन और कारक। तो सही उत्तर है कारक, तो आप कारक पे निशान लगाएंगे। ख, कारक के कितने भेद हैं? छः, आठ या दस? तो कारक के होते हैं आठ भेद। ग, कारक चिन्ह क्या कहलाते हैं? जो कारक के चिन्ह होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? परसर्ग, संज्ञा या सर्वनाम। तो कारक के चिन्ह को परसर्ग कहते हैं। क, भालू पेड़ से उतरता है, इस वाक्य से से कारक क्या है? करण, कर्म या अपादान। तो अपादान यानी कि से अलग होने के अर्थ में है। तो ये आप अपनी अपनी कॉपी में करेंगे, साथ में इनको याद भी करेंगे। बाकी का अभ्यास हम नेक्स्ट वीडियो यानी कि दूसरी वीडियो में करेंगे। आज आप इतना ही काम करें।